बाबा सुनने आप सुनना है आपको बैठे हूँ आप ऐसे सुनता नहीं हो जैसे नईया हमारी मोहर उत्रे की पार कैसे तुझे क्या पता नहीं है मचधार में पड़ी है आजा में कदिया बिन माजी के डूबेंगी मेरी आजा बाबा आपको जब घर गुलाया तो आपने जो प्रेम दिखाया वो कोई किसी राजा महराजा वाला प्रेम नहीं दिखाया कोई भगमान वाला प्रेम नहीं दिखाया आपने तो ऐसा दिखाया जैसे मैं सुदामा और तो कनिया बनके दिखाया तुम्हारी शरन तुम्हारी कसम मजान प्रेम अज़को बनके पैसे टूम्हारी गे फिन सुदार्श आप्ने सुदान वाला यि अजल एçiको फस्ते तो मैं वाल मान कर दो घुम्हारी कहीं गुलाूज चलिखाविको और्षणाची को तुम्हार॥ मुला थिच्छकु को एक खकाया को टुम्हार तुम्हारी शरण मिल गई इसाव देखना वो जाता है तो जाने दो बैटने दो आज अपने आम को देखना कि यारी पकी है कि कच्छी है उठाओ जाओ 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 ये बात ये बात कुम्हारी शरण मिल गई इसाव इसाव देखना पूछने वाला को ही नखा धा हमें पूछनेवाला कोई नथा हमें पूछनेवाला कोई नथा तुम जो मिले जिंद की मिल गई तुम्हारी शक्म मिल गही सारे Sam away कसी analysisbung जिंद की पिल गई और बाबा पुत जिसको यारी दी है अगर उठाएं दरों हाथ तो यह यारी परकरार रहे जनवों जनवों तक अगर बजाय ताली सातों चरप करना रखो ऐली समझ के अकेला सता दिये दुनिया सित्म पे सित्म हम पे थां दिये दुनिया हाटू जाने के बाद अकेला अपन महसूस करते हो क्या समझ के अकेला सता दिये दुनिया सितम पे सितम हमें ठाती है दुनिया लेकिन गनीमत है ये तुम मेरे साथ हो कनीमत है इसको कहना तुझा गलत पहमी है मैं अकेला नहीं हूँ है अरे का सहारा को चाहरा कैसे हो गया हमारा कभी एक होता है कि हमारे में दो होते हैं या चार होते हैं हारे का सारा बाबा शाव समझ के अकेला सबाती ये दुनिया सितम पे शितम हम पे खाती ये दुनिया सितम पे शितम हम पे खाती ये दुनिया गनीमत है ये तुम मेरे साथ हो गनीमत है ये तुम मेरे साथ हो गनीमत है ये तुम मेरे साथ हो मुझे आपकी दोस्पी मिल गई तुम्हारी शर्ण मिल गई सावरे तुम्हारी कसम जिन्दगी मिल गई तुम्हारी शर्ण मिल गई सावरे तुम्हारी कसम जिन्दगी मिल गई आप हाटू जाते हो क्या क्या लेका तो वहां से पापर बड़ी कौन कौन लेका अचार लाओ कोई दिक्कत नहीं 300 रुपे किलो पापर 300 रुपे किलो बड़ी लेके आओ मगर एक 30 रुपे का स्टीकर मिलता है तीन बान धारी के निशान का जिसके नीचे लिखा हारे का सहरा वह पापर बड़ी छे महीने साल में खतम हो जाएंगे मगर वह स्टीकर जहां लग गया वहां पर बाबा परमानेंट आपके साथ हो जाएगा साफ नहीं दुर जाएगा नहीं उठालो जरा दूँआ हाथ खाटू जाओ तो लेकर आओ आओ सस्टीकर पांठों दुरियां में कि चिता मत कर जैसे बाबा हमारे साथ है तेरे साथ मिम्हाबा है यह अ कि वाथा क्या बात है क्या बात है लखतातार की बलो फागुण में बुलाने वाने की क्या बात है कुण कुण चलेगा फागुण में दिल ट्रवाar पुर्णक जेगो जूदि चलेगा उनको कल पर्सों में मिलेगी क्योंकि कहीं न कहीं उनके भी बारी किक तन मेंन आएगा कोई नहीं यह नहीं कि जूआण बज़े आप उसको कुछ नहीं मिलेन चला गया तो नो अब खुश किसमत हो आपको 26 तारिक कोई आगई आपको 2727 चिट्धी आई है काटू से चिट्धी आई है अब बड़े दिनों के बाद मेरे सामरिय को ओ बड़े दिनों के बाद मेरे सावर ये को बिली की याद सलाई है चुछी आई है खाटू से चिठी आई है खाटू से कि फिली आई है क्या बोला पिछले फागडू के कौन गए थे खाटू खूब सजी खाटू की कलिया खूब सजी रस्ता देख रही थी अखिया ओ फिली में रहने वाले खाटू कभी कभी आने वाले आजा उमर बहुत है छोटी मैंने दूँगा तुझे को रोटी चिठी आई है चिठी आई है खाटू से चिठी आई है आई है खाटू से चिठी आई है बनाते न तुम को यह प्रेमियों की पहचाण है यह नौजवान भाई है दुनिया कहते है दिल्ली की जवानी कौन सा नशागरती है आ कर देखो रोईणी में इल्ली की जवानी सामरे के नाम का नशागर्थ बनाते न तुम तूप जाते कर नहीं या बनाते न तुम तूप जाते कर नहीं या कैसे किनारे लगाते ये नहीं या कैसे गमें जिन्दगी से परेशान थे गमें जिन्दगी से परेशान थे वो कहता था मैं तेरा यू तो लाख दरत बंद मिलते हैं पर काम के लोग कुछ चंद मिलते हैं और जब घड़ी मुसीबत की आती है तो सब के दर्माजे बंद मिलते हैं लेकिन दुनिया में सिर्व एक दोरंदवार है जिसके दर्माजा यह नहीं है साब बाबा ये बोलता है पनाते ना तुम लूप जाते कनहिया कैसे किनारे लगाते यह नहीं कोठी तो तब बनाता ना जब परिवार से सुखी उता व्यापार तो तब चलाता जब घर में कलेश्णा होता है खाटु जाने से पहले व्यापार करते थे मगर घड़ से लड़के जाते थे लेकिन जब से खाटू जाने लगे है घर में वो शांति कि जाते बी जैश्री शाम मिलता है। परेशान थे रोते ल वडो को हसी बिल गए हाठे यह, मुखभी यह, या तो रोलो या हसलो मुखभी यह, या तो भजन गालो, या निनदा चुभली गर्णोसाब तो जिसको बाबा चाहिए दुनुन हाथ खोलकर तुम्हारी शरम पिल गजए सामे तुम्हारी शर्ण तरही सामने तुम्हारी गसम जिन्द की लगद गए तुम्हारी शर्ण तरही सामने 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 जब रूठे मेरे सावरिया सरकार दरूठे जब रूठे मेरे सावरिया सरकार दरूठे जीओ में जब तकिशाम ते बातार ना छूटे रिष्टों की आड में लूटा मुझे जबाने में यह पुरा हमारा शाम परिवाद है कोई बच्चा घर में नादान भी होता है तो इसका मतलब यह नहीं हो ना उसको समझाओ ना और घर से निकाल दो नो उसको समझाओ समझ जाएगा आज नहीं तो समझ जाएगा साथ कोई इबादत कर इबादत करने से बात बनती है इबादत कर इबादत करने से किसी कि दिन में बनती है किसी की रात में बनती है तरह ताली बजाने परें फिरेंस यह वाद रिष्टों की आर बलूटा मुझे रहने दे मेरे भाई ने सवाल किया कि कोई समझे ना तो क्या करें कोई समझे ना न मैंने अपने जीवन को यू सरल कर लिया मैंने अपने जीवन को यू सरल कर लिया किसी से माफी मांग ली किसी को माफ कर ली तरबार में हम माथा देखते हैं क्या गरंटी आशिरवाद मिलेगा तरबार में माथा देखते हैं क्या गरंटिया की आशिरवाद मिलेगा ये भरोसा है कि जब इसके आगे माथा देखेंगे तो आशिरवाद मिलेगा ऐसे ही जो रिष्टा बना रखा है ये भरोसा करके रखो एक दिन एक दिन वापस संदी हो जाएगी और जिस दिन संदी हो गई उस दिन क्या बाël करोगा इस बाद का विचार को हब हता उस दिन कोई शब्द नहीं होगा बोलने Key ओदनी के सबमार दिने हमने अपनी ऊमर घर लники जिलेटी जिलेने अपने मेर लिजाना दिने जिलेटी उस तदन कहा बात करोगा इसुर – 1 mod से मेरी गुजारिश है महावली बर्वरी है मौर्वी दंदन है भीव सेंगे पात्र है खटोग कच दंदन हम तूटे कोई फरक नहीं पड़ता बाबा हमने तो वैसे भी तो मैंने दुनिया के बोल सहे सावरिया तेरे लिए हम तूटे पर तुझसे जुड़े यतार तूटे हम तूटे पर तुझसे जुड़े यतार तूटे जीओ जब तक शान मेरा तूटे जीओ में जब तूटे हम तूटे आपकी बात का जवाब तो गाने वाला कभी कोई जवाब नहीं देता है बाबा अपने अब मुक से नकिलवाता है कोई कहता हो कि मैंने दिया नो पॉसिबल ही नहीं जब आदमी का वक्त अच्छा नहीं होता है तो दरदर के ठोकर खाता है और जब अच्छा वत को जाता है तो इंटरव्यू दोने लग जाता है मैं आपने ऐसे किया है यह वक्त की बात है वक्त कभी किसी का नहीं हुआ साथ मुझे शाम इतना काबिल बना दो मुझे शाम लेना काबिल बना दो प्रेम की जोती दिल में जगा दो उंगली उठा करके कोई ना कहे संजू के दिल में कमी मिल दो उंगली उठा करके कोई ना कहे मेरे भी दिल बजा दिली दिल वालों की तो कहीं भी कमी मिल जाए दिली के दिल में कमी नहीं मिल जाए तो संजू भी आने जिन्नोंने भजल लिखा ये बात में वो भी सुनेगे मैं उसे शमा जाओंगा मैं कुछ चेंज करना उंगली उठा करके कोई ना कहे भलो उंगली उठा करके कोई ना कहे दिली के दिल में कमी मिल जाए अगर दिल में कमी नहीं है तो जड़ा दोनों हाथ उठा के प्रेम से ये बात तुम्हारी शरण मिल गई इसाव ने तुम्हारी शरण मिल गई तुम्हारी शरण मिल गई इसाव ने तुम्हारी शरण मिल गई इसाव ने तुम्हारी शरण मिल गई इसाव ने प्लकाटू डरेज गेंगे शाम बाबा, शाम बाबा, शाम बाबा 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 दानी होकर क्यों चुप बैठां ये कैसी दातारी रे क्यों तेरे भगर दुखाई रे शाम बाबा क्यों तेरे भगर दुखाई रे बाबा बहुत दुनिया आई थी बहुत लोग आई थे उनमें से आपने छटनी करके जिनें बिठाया है इनकी जोली खाली नहीं जानी चाहिए फिर कोई फायदा नहीं ऐसे बिठाने का दुनों हाथ कोलके ये बाद एक लोग धी बाद शाम प्यारे की शाम सुनरी ने खुश होकर तुमें अपना रूप दिया बाबा अपना रूप दिया है और हमने उस रूप का दैशन सौसा बार किया है और बाबा सौसा बार किया है और अच्छा सौ बार खाटू गयों दो बार खाटू गयों सौ बार जाने वाला खुश किसमत हो सकता है लेकिन दो बार वाले के पास भी बाबा उतना ही है जितना सौ बार वाले के पास और अगर दो बार गयों न तो अठानवे बार जैश्री शाम बोल देना सौ बार खाटू हो आउगे हमरे संकट दूर ना होतो हमरे संकट दूर ना होतो या बदना में धारी रे शाम बाबा क्यूं तेरे भागत दुखारी रे शाम बाबा शाम बाबा शाम बाबा शाम बाबा शाम बाबा अर्धानी होकर क्यूं चुप बैखा यह कैसी दाता री रे शाम बाबा क्यों तेरे भगत दुखारी रे जब तक आशा होगी ना पूरी दर से हम ना तेगे सब भगतों को तेरा नाम ना लेगे सोच ले तू भगतों का पलड़ा हम थगणी होती है न काटा तराजू जिस तरव भार होता है को निची होती है कि उपर होती है निची होती है और जो हलका हता है वो उपर सोच ले तू भगतों का पलडा सदारा है भारी रे सोच ले तू भगतों का बलड़ा सदा रहा है भारी रे शाम बाबा शाम बाबा शाम बाबा शाम बाबा एक बार गाना बस इसके बाद अन्तिम की दो लाईने शाम बाबा शाम बाबा शाम बाबा शाम बाबा शाम, न मैं माघू हीरा बो ती ना चान्दी ना सोना बाबा ना चांदी ना सोना सब के आंगने भेज दे बाबा तुझे साएक सलोना बाबा तुझे साएक सलोना हमको क्या जो वन उपवन में हमको क्या जो वन उपवन में फूल रही फुलवारी रे शाम बाबा क्यों तेरे भगते दुपरी रे हो शाम बाबा शाम बाबा शाम बाबा दानी होकर क्यों चुप बैठा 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 तुड़ा जूंहू बैठा दानी होकर क्यों चुप बैठा ये कैसी दातारी रे शाम बाबा क्यों तेरे आखे दुखारी रे शाम बाबा क्यों तेरे बाबा बाबा जैसरी स्याम दोस्तों दोस्तों भजन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें सेयर करें और इसी पेकार के और भी होजन सुनने के लिए हमारे येटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आई करें जबूर दुआए